हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका गुलेरिया स्टडी पॉइंट क्लास है। मैं Shivam sharma. स्टूडेंट्स, आपके कमेंट आ रहे थे कि हम सर Date sheet कैसे देखें, हमारा एग्जाम कौन सा एग्जाम कब है, कैसे होगा। तो अभी इससे पहले वाला वीडियो जो मैंने अपलोड किया था, जिसमें आपको मैंने बताया था कि आपके एग्जाम जो हैं 27 फरवरी से स्टार्ट हो गए, 16 मार्च तक क्लियर हो जाएंगे। तो इस वीडियो में आपको class 10 की जो एग्ज़ाम शेड्यूल है यानी एग्ज़ाम Date sheet है वो बताऊंगा कि आपका कौन सा एग्ज़ाम class 10 का कब होगा। और इससे नेक्स्ट वाले वीडियो में क्लास 12th का स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, क्योंकि मैंने दोनों को सेपरेट करके लिख लिया है कि 10th के एग्ज़ाम कब होंगे और क्लास 12th के एग्ज़ाम कब होंगे। तो आपको स्टेप बाय स्टेप में सब समझाता रहूँगा, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और एग्जाम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं मैं चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, तो आप पूरा वीडियो को, जितने भी वीडियो अपलोड होते हैं सब वीडियो को देखिए, आपका बोर्ड एग्जाम में अच्छा स्कोर बनेगा। तो सबसे पहले आप देखेंगे उत्तराखंड बोर्ड शिक्षा विद्यालय शिक्षा परिषद Ramnagar Nainital high school and intermediate परीक्षा कार्यक्रम 2024। तो यहाँ पे सिर्फ अभी जो है मैंने class 10 का ही इसमें लिखा है, इससे नेक्स्ट वाले वीडियो में क्लास 12th का भी मैं अपलोड करूँगा, अभी थोड़ी देर में वो भी अपलोड हो जाएगा। 27 तारीख को आपका पहला जो एग्जाम होगा प्रातः 10 बजे से टाइमिंग है आपका, 12 बजे तक रहेगा। खाली फर्स्ट पेपर का ये टाइमिंग है 10 से 12 का, औरों का चेंज होगा, जिसमें आपका हिंदुस्तानी संगीत यानी हिंदुस्तानी म्यूज़िक जो होगा उस जिसमें आपका मेडोलिक वादन होता है और एक अंग्रेजी या हिंदी टंकन आपका ये रहेगा, ठीक है। ये आपका फर्स्ट पेपर का है, जो आपका जिनका भी ये सब्जेक्ट है वो इस पेपर को देंगे। अब फटाफट पूरे में और सब्जेक्ट आपको समझा देता हूँ। 28 तारीख को यानी 28 फरवरी को 10 बजे से 1 बजे तक जो पहला पेपर आपका है हिंदी का, यानी जो class 10 का मेन पेपर जो स्टार्ट होगा हिंदी का, वो आपका 28 तारीख से स्टार्ट होगा। उसके बाद नीचे नीचे चलते जाते हैं, एक एक चीज़ को मैं अच्छे से क्लियर कर दूंगा। 1 तारीख को यानी आप देखेंगे यहाँ पे 1 मार्च को जो है आपका, यहाँ पे 1 मार्च को देखेंगे आप, ठीक है, 1 मार्च को जो है आपका यानी 1/3/2024 यानी शुक्रवार के दिन जो आपका पेपर होगा 10 बजे से 1 बजे तक होगा, विज्ञान यानी साइंस का पेपर है। स्क्रीन को हल्का छोटा कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद दो तीन को, दो तारीख को, ठीक है, 2 तारीख को आप देखेंगे यहाँ पे 2 तारीख को जो आपका पेपर है ये भी हिंदुस्तानी संगीत गायन और परकशन वादन है, ठीक है। ये मेन सब्जेक्ट आपका जिनका होगा उन्हीं के लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आप देखेंगे 4 तारीख को जो है आपका, 4 तारीख को गृह विज्ञान है, जिनकी गृह विज्ञान होगी उनका गृह विज्ञान का पेपर होगा, जिसमें क्या था केवल बालिकाओं के लिए और सेकंड भी क्या था उन बालकों के लिए है जिन्होंने क्या करा है गृह विज्ञान को इंपॉर्टेंट नहीं लिया, उन बालिकाओं का भी एग्जाम रहेगा, कुछ ऐसा इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। आपकी जब ओरिजिनल Date sheet आपको स्कूल से मिलेगी, जब आपके क्या कहते हैं एडमिट कार्ड के साथ, तो उसमें आपको क्लियरली समझ आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ देखेंगे आप 5 तारीख को जो आपका पेपर रहने वाला है, 5 तारीख को आपको उर्दू का एग्ज़ाम होगा, जिनका उर्दू सब्जेक्ट होगा वो उर्दू का एग्ज़ाम देंगे। नेक्स्ट उसमें देखेंगे आपका 6 तारीख को जो एग्ज़ाम होने वाला है, टाइमिंग आपकी अभी सेम है, देखो मैंने ये लाइन लाइन खींच रखी है, इसका मतलब है कि टाइमिंग सब पेपरों की सेम रहेगी। गणित का पेपर आपका जो 6 तारीख को होगा, यानी आप देखेंगे कि हिंदी के बाद जो 1 तारीख को आपका होना है, उसके बाद सीधा 6 तारीख को जो मेन सब्जेक्ट है आपका गणित का, वो 6 तारीख को एग्ज़ाम होगा आपका, ठीक है। उसके बाद 6 के बाद सीधे 9 तारीख को आपका एग्ज़ाम है, वो भी किसका, इंग्लिश का एग्ज़ाम होगा आपका 6 तारीख के बाद। उसके बाद आप देखेंगे 9 के बाद जो है आपका 12 तारीख को एग्ज़ाम है, बारह तारीख को क्या है, सूचना प्रौद्योगिकी यानी आईटी का जिन्होंने लिया हुआ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, और रंजन कला यानी आपका पेंटिंग का। देखिए टेक्नोलॉजी वाला जो पेपर है आईटी वाला, वो ढाई घंटे का पेपर रहेगा आपका, और जो आर्ट यानी पेंटिंग का है ये ऑप्शनल सब्जेक्ट रहता है आपका, ये आपका कितने बजे कितने से दस से एक बजे तक का ही इसकी टाइमिंग रहेगी। ठीक है, तेरह तारीख को जो है प्रातः दस बजे से एक बजे तक आपका संस्कृत का पेपर रहने वाला है। ठीक है, इसमें आपका डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, इंग्लिश के बाद जो मेन बच्चे हैं वो संस्कृत की तैयारी करते हैं। ठीक है, चौदह तारीख को जो है आपका पंजाबी सब्जेक्ट है और पंजाबी के साथ बंगाली है इसमें सब्जेक्ट। ठीक है, और पंद्रह तारीख को जो है आपका मेन एग्जाम जो है सामाजिक विज्ञान यानी सोशल स्टडी जिसे आप बोलेंगे, सोशल साइंस का जो आपका एग्जाम है कब होगा, पंद्रह तारीख को होगा, टाइमिंग सेम ही है। उसके बाद जो आपका लास्ट एग्जाम होना है class 10 वालों का, class 10 वालों का जो लास्ट एग्जाम है दस बजे से लेकर बारह बजे तक का रहेगा और दस बजे से एक बजे तक दो पेपर होंगे, दो अलग अलग सब्जेक्ट हैं वो, जिनका जो सब्जेक्ट होगा उन्होंने उसके अकॉर्डिंग चूज़ किया होगा। आई टी ई एस और ऑटो ऑटोमोटिव और एग्रीकल्चर, और इसके साथ एक दो सब्जेक्ट के नाम और लिखे थे, स्पेस कम की वजह से मैंने वो नाम लिखे नहीं है, मैंने आपको समझा दिया है। जब आपका एडमिट कार्ड आएगा उसके पीछे पूरी आपकी Date sheet लिखी रहती है। व्यापारिक तत्व है, बही खाता एवं लेखाशास्त्र और कृषि, ये आपका दस बजे से एक बजे तक एग्जाम होगा, जिनका जो जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं। तो ये थी आपकी पूरी Date sheet, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखेंगे पूरी आपकी ये Date sheet है जिसमें मैंने आपको समझा दिया कि आपका एग्ज़ाम कब से कब तक होंगे। तो आशा करता हूँ आप सबको अच्छे से समझ आ गया होगा। जिनको नहीं समझ आया है वो वीडियो को दोबारा रिपीट करके देख सकते हैं, जिससे उनको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.